स्वागत है आप सभी का आपका अपना यूट्यूब चैनल ITI GUIDELINE में। मैं हूं रामव्यास यादव। जैसा कि दोस्तों आप लोग जानते हैं कि आज चार तारीख है और आपका जो सीबीटी एग्जाम चल रहा था वो अब समाप्त हो चुका है। अब उन विद्यार्थी जो बाकी होंगे, कहीं एग्जाम अगर एग्जाम कैंसिल हुआ होगा, हालांकि मेरे नज़र में तो अभी तक कैंसिल कोई एग्जाम नहीं हुआ है, अगर कहीं कहीं अगर हुआ भी होगा और वो वो, वो विद्यार्थी जिनका एडमिट कार्ड किसी कारण से जारी नहीं हुआ था तो उनका अगर एग्जाम होता है तो कुछ और टाइम लगेगा। लेकिन आज चार तारीख के हिसाब से आपका एग्जाम जो है, जो रेगुलर चल रहा था, वो समाप्त हो चुका है। अब सभी विद्यार्थी के कहीं ना कहीं मन में होगा आपकी रिजल्ट है कि नहीं, सभी विद्यार्थी के मन में चल रहा हो कि रिजल्ट हमारा कब निकलेगा, वो भी एक डेट जो है क्लियर कर दिया गया है, रिजल्ट जारी हो जाएगा। और जैसे ही जारी रिजल्ट होगा तो मैं आप लोग को सबसे पहले रिजल्ट का अपडेट देने का कोशिश करूंगा। हालांकि अब तो रिजल्ट सभी के मेल में आ जाते हैं, किसी प्रकार कोई दिक्कत नहीं है चेक करने में। पहले दिक्कत होता था चेक करने में, साइट बिजी हो जाता था, बहुत सारा प्रॉब्लम आ जाता था। लेकिन अब क्या है कि रिजल्ट आपके जो भी मार्कशीट होते हैं, जो विद्यार्थी पास होते हैं, उनको मेल में आ जाता है रिजल्ट उनका। तो चलिए, सही विद्यार्थी का रिजल्ट आपका जो इंतजार है, रिजल्ट का इंतजार है। तो चलिए हम लोग आज रिजल्ट के बारे में ही चर्चा करेंगे कि कौन विद्यार्थी पास करेंगे और कौन विद्यार्थी फेल करेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने लिख दिया हूं पास या फेल, ठीक है, यहाँ पे क्लियर किया हूं कि पास या फेल। हालांकि हमारी तरफ से सभी के लिए शुभकामनाएं रहेगी कि जितने भी विद्यार्थी आईटीआई के एग्जाम दिए हैं सभी विद्यार्थी अच्छे नंबर से पास हों, बशर्ते आप लोग पता होगा क्या है। देखिए सबसे पहले आपका जो एग्जाम होता है वो होता है प्रैक्टिकल, आप लोग को भी पता है, वो होता है हमारा अढ़ाई सौ नंबर का, है ना। तो अढ़ाई सौ नंबर में अगर जो विद्यार्थी डेढ़ सौ ले आता है वो पास हो जाता है। लेकिन ये आपका क्या एग्जाम है, ऑफलाइन होता था, ये आपका ऑफलाइन एग्जाम आपका होता था। तो ये तो कॉलेज में आपका हो रहा था, चलिए कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा जो आपका होता है असेसमेंट का, जो असाइनमेंट आप लोग जमा करते हैं वो होता है आपका 200 नंबर का। कितने का होता है आपका असाइनमेंट जो होता है 200 नंबर का होता है। इसमें भी अगर 120 नंबर ले आते हैं तो पास आपको होता है। ये भी ऑफलाइन होता है, ये घर से लिख करके जमा करने के लिए आपके लिए होता है। ये दोनों में तो कहीं कोई दिक्कत आपको नहीं है, ये दोनों में आप आराम से अगर एग्जाम दिए होंगे, गए होंगे कॉलेज, तो आप पास कर जाएंगे अच्छे नंबर से, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा परसेंटेज भी आपका इसमें मिल जाएगा।
अब आती है यहां से लेकर के यहां तक ट्रेड थ्योरी, कोई भी ट्रेड हो, फिटर हो, इलेक्ट्रीशियन हो, वेल्डर हो, टर्नर हो, मशीनिस्ट हो, ग्राइंडर, कुछ भी हो, आईटी कुछ भी हो, कोपा हो, सभी ट्रेड के लिए ये हमारे ट्रेड थ्योरी का एग्जाम हुआ ऑनलाइन। जो अब हमारा सीबीटी एग्जाम हुआ, ऑनलाइन एग्जाम हुआ, उसका मैं चर्चा कर रहा हूं। देखिएगा बारीकी से, बड़ी इसमें आपको क्लियर मैं बताने वाला हूं, बहुत सारे विद्यार्थियों को डाउट है। और चौथा जो हमारा है वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस, पांचवा जो हमारा है इंजीनियरिंग ड्राइंग, और छठा जो हमारा है एम्प्लॉयबिलिटी स्किल। ये सारे जो एग्जाम है हमारे ऑनलाइन हुए हैं। है अलग अलग सब्जेक्ट, ये ये ऑल सब्जेक्ट जो हमारा क्या है अलग अलग है, लेकिन एग्जाम जो हमारा हुआ है एक ही में हुआ, एक साथ हुआ, एक ही शिफ्ट में एग्जाम हमारा ये आप लोग का कंडक्ट हुआ है, दिए हैं आप लोग एग्जाम, जिसमें ट्रेड थ्योरी, वर्कशॉप कैलकुलेशन और इंजीनियरिंग ड्राइंग तीनों को थ्योरी के साथ में क्या कर दिया गया है, मर्ज कर दिया गया है, यानी एक ही के साथ कर दिया गया है। और एम्प्लॉयबिलिटी स्किल को अलग रखा गया है। किसको? एम्प्लॉयबिलिटी स्किल को अलग रखा गया है। हालांकि इसका भी एग्जाम उसी दिन उसी के साथ में होता है। सबसे पहली चीज कि जो विद्यार्थी कितना कितना बनाए नहीं जानता हूं मैं, आप लोग जानते हैं कि थ्योरी में 38 क्वेश्चन जो था, आप लोग भी पता है थ्योरी में कितना था, 38 क्वेश्चन। तो हर क्वेश्चन का जो मार्क्स होता था दो नंबर का होता है, ठीक है, राइट। कितने का? दो नंबर का, लेकिन क्वेश्चन 38 हमारा रहता है। ये हमारा सिक्स क्वेश्चन रहता है वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस में, ये भी बारह नंबर का होता है। कितना का होता है? बारह नंबर का। ये हमारा इंजीनियरिंग ड्राइंग है, इसमें भी छह क्वेश्चन रहता है, ये भी जो हमारा होता है बारह नंबर का होता है। एम्प्लॉयबिलिटी स्किल जो हमारा हुआ, इसमें हमारा पच्चीस क्वेश्चन रहता है और पचास नंबर का होता है। तो ये हमारा नंबर के हिसाब से ये हमारा है। सबसे पहले बता दें कि आप जो सीबीटी एग्जाम दिए हैं उसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है। सभी विद्यार्थी का, बहुत सारे विद्यार्थी का पूछताछ चल रहा था कि सर क्या सीबीटी एग्जाम में हमारा जो है नेगेटिव मार्क्स रहेगा या क्या रहेगा, तो मैं बता देता हूं आपको कि इसमें आपको नेगेटिव मार्किंग नहीं था, ठीक है, नेगेटिव मार्किंग नहीं था। जो विद्यार्थी अड़तीस क्वेश्चन में अगर बीस क्वेश्चन भी बनाए और उसको और सब अंदाजे पे भी मारते हैं मिला जुला कर करके, तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं है। अगर उसमें भी पांच छह क्वेश्चन सही हो जाता है तो आपको नंबर मिलेंगे, नेगेटिव मार्किंग जो गलत होगा उसका नेगेटिव मार्किंग नहीं था, ठीक है। अब आइए बात करते हैं हम लोग चर्चा कि क्या सभी सब्जेक्ट में हमको अलग-अलग पास करना होगा या नहीं।
ठीक है, ये बहुत बड़ा सवाल है, सभी विद्यार्थी के मन में है, फर्स्ट ईयर के विद्यार्थी के भी मन में है कि हमारे चारों जो सब्जेक्ट हैं क्या सभी में अलग अलग हमें पास करना होगा क्या। टोटल क्वेश्चन हमारे सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि ये हमारा 38 क्वेश्चन था, ये हमारा 6 क्वेश्चन था और ये हमारा 6 क्वेश्चन। यानी थ्योरी में अगर हम लोग बात करें तो हमारा हो जाता है ये 8 10 14 14 और 6 20 और 50, यानी ये हमारे कितना हो जाते हैं 50 क्वेश्चन। ये टोटल मिला करके तीन गो, ट्रेड थ्योरी, वर्कशॉप कैलकुलेशन और इंजीनियरिंग ड्राइंग। ये 38 क्वेश्चन हमारा ये था ट्रेड थ्योरी में, और छह दूनी बारह में नंबर बारह क्वेश्चन मिलाकर के इसमें तो आठ दो दस, तीन एक चार एक पांच, यानी 50 क्वेश्चन इसमें था तीनों मिला करके, और एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में 25 क्वेश्चन था। ठीक है, तो देखिए घबराने की बात नहीं है। जो विद्यार्थी, इसको मैं मिटा देता हूं यहाँ पे, जो विद्यार्थी ये तीनों जो हमारा है थ्योरी, वर्कशॉप कैलकुलेशन और इंजीनियरिंग ड्राइंग, तीनों का जो हमारा क्वेश्चन जो हमारा होता है वो होता है 50 क्वेश्चन, यानी बराबर 100 नंबर का। कितने नंबर का हो गया ये? 100 नंबर का एग्जाम हो गया तीनों मिला कर करके। ठीक है, तीनों मिला करके हमारा कितना नंबर का हो गया? 100 नंबर का। याद रखिएगा 38 क्वेश्चन, 6 क्वेश्चन, 6 क्वेश्चन, ये हमारा 50 क्वेश्चन हो गया। और 50 क्वेश्चन में दो दो नंबर का, कितना नंबर का हमारा है हर एक क्वेश्चन? 2 नंबर का क्वेश्चन है, तो 100 नंबर का हमारा ये एग्जाम हुआ था। तो ये आप जान लीजिए तीनों को हमें अलग अलग करके पास करना जरूरी नहीं है, इसलिए कि तीनों को एक साथ थ्योरी के साथ में दोनों को वर्कशॉप कैलकुलेशन का और इंजन ड्राइव को मर्ज कर दिया गया है, इसलिए तीनों को मिलाकर के पास करना जरूरी नहीं है। आप 100 नंबर में 33 नंबर अगर ले आते हैं, यानी 33% ले आते हैं, तो आप पास हो जाएंगे। ठीक है, तो अब आप समझ लीजिए कि हम कितना क्वेश्चन राइट बनाए हैं। बनाने के लिए तो सभी लड़का बनाए होंगे, लेकिन सही कितना क्वेश्चन बनाए हैं। तो 100 नंबर में तैतीस नंबर, 33 नंबर अगर आप ले आते हैं तो आप पास कर जाएंगे। बाकी परसेंटेज बढ़ाने के लिए आपको 33 नंबर से काम नहीं चलेगा, आप जितना ज्यादा नंबर लाइएगा उतना आपका परसेंटेज आगे रहेगा। अब हो गया, ये देखिए एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में ये हमारा 25 क्वेश्चन था और कितने नंबर का हो गया, 2 नंबर करके अगर हम लोग करते हैं तो 50 नंबर का। इसमें भी हमारा 33% लाना अनिवार्य है। ठीक है, यानी 17 नंबर इसमें भी लाना हमें जरूरी पड़ेगा।
इसमें भी हमें सत्रह नंबर लाना पड़ेगा। सत्रह अगर नंबर ले आते हैं तो आप पास हो जाइएगा, ठीक है। क्या सत्रह नंबर अगर आप लाते हैं तो पास हो जाइएगा, ये पास मार्क्स है। बाकी इससे आप जितना ज्यादा लाते हैं वो आवारा, वो आपका जो है प्लस पॉइंट होगा, परसेंटेज आपका बढ़ेगा, मार्क्स आपका ज्यादा रहेगा। और ये जो हमारा असाइनमेंट और प्रैक्टिकल जो हमारा है, इसमें आपको कम से कम सिक्सटी परसेंट नंबर लाना अनिवार्य है। इसमें थर्टी थ्री परसेंट नहीं चलेगा, इसमें कितना है सिक्सटी परसेंट, ठीक है। तो वो तो कॉलेज की बात है, वो आप आराम से पास कीजिएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं है आपका। दिक्कत ये जो ऑनलाइन एग्जाम था इसमें था। तो आप समझ लीजिए कि अगर इतना आप सोल्व किए होंगे, सौ नंबर में अगर तैंतीस नंबर आपका आ जाता है तीनों मिला करके, तो आप पास हो जाइएगा। दूसरा चीज ये आपका एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में अगर आप पचास नंबर में सत्रह नंबर ले आते हैं थर्टी थ्री परसेंट, तो आप पास हो जाइएगा। अगर इससे आपको कम रहता है तो आप फेल साबित होंगे, आपका रिजल्ट फेल का आएगा। और इसमें अगर कहीं कोई डाउट अगर आपको है, कहीं बहुत सारे विद्यार्थी का हमेशा रहा फर्स्ट ईयर विद्यार्थी को सेकंड ईयर विद्यार्थी तो जानते हैं, लेकिन फर्स्ट ईयर विद्यार्थी को दिक्कत हो रहा था क्या सर तीनों में पास करना होगा, अलग अलग पास करना होगा या फिर सब साथ में पास करना होगा। तो आप लोग जान लीजिए सब साथ में पास करना होगा, कोई दिक्कत नहीं है, अलग अलग पास करने की जरूरत नहीं है, इसलिए साथ में कर दिया गया। एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में आपको अलग से पास करना होगा। तो आई होप आप लोग को ये सारे वीडियो समझ में आया होगा और डाउट सारे क्लियर हो गए होंगे कि कितना नंबर लाएंगे तो पास होंगे, कौन कौन सब्जेक्ट में क्या रहेगा तो हम पास करेंगे, अलग से पास करना होगा, एक साथ पास करना होगा। अगर मन में कहीं किसी प्रकार का और अगर आपको डाउट है तो आप हमें कमेंट करें और बताएं कि यहाँ पे हमें क्लियर किया जाए, कोशिश मैं करूंगा। बाकी रिजल्ट का इंतजार किया जाए, रिजल्ट आते ही मैं आपको अपडेट दूंगा कैसे MARKSHEET download होगा, कैसे आप रिजल्ट चेक करेंगे। तो चलिए थैंक यू, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।